नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के 14 सीटों के लिए इक्यासी हॉल के चौदह सौ बानवे टेबल पर होगी काउंटिंग। लोकसभा चुनाव 2024 के सात चरणों के मतदान के बाद मंगलवार 4 जून को सुबह 8 बजे से गिनती शुरू हो जाएगी। सुबह 9 बजे से सीटों को लेकर रुझान आने लगेंगे। झारखंड के 14 लोकसभा सीटों पर शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव संपन्न हुआ है। इन सीटों पर मैदान में खड़े 244 प्रत्याशियों की किस्मत ईवीएम में कैद है। बता दें, झारखंड की 14 लोकसभा सीटों के लिए उनतीस हज़ार पाँच सौ तेईस पोलिंग स्टेशन पर हुए मतदान की काउंटिंग के लिए 14 मतगणना केंद्र बनाए गए हैं। सभी मतगणना केंद्रों में विधानसभा वार काउंटिंग टेबल लगाए गए हैं। झारखंड में कुल इक्यासी हॉल में चौदह सौ बानवे मतदान टेबल पर काउंटिंग की जाएगी। रांची लोकसभा संसदीय सीट से छह विधानसभा क्षेत्र की काउंटिंग अलग अलग विधानसभा वार होगी। रांची सीट को लेकर 16 से 20 राउंड की गिनती पंडरा कृषि बाजार समिति प्रांगण में बने काउंटिंग हॉल में होगी। सरकार आपके द्वार अभियान का चौथा चरण शुरू कर सकती है सरकार। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार अभियान का चौथा चरण शुरू करने पर सरकार विचार कर रही है। बताया गया है कि आदर्श चुनाव आचार संहिता समाप्त हो जाएगा, इसके बाद सरकार कोई बड़ा काम करना चाहती है। झामुमो पार्टी की ओर से भी सरकार को संदेश गया है कि आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार अभियान शुरू किया जाए। इसे लेकर अब सरकार गंभीरता से विचार कर रही है। बताया गया है कि नवंबर माह से राज्य में विधानसभा चुनाव को लेकर आचार संहिता लग जाएगी। इधर लोकसभा चुनाव को लेकर आचार संहिता 4 जून के बाद समाप्त होगी, यानी 5 जून से लेकर 31 अक्टूबर तक ही सरकार के पास समय है कि इस अभियान को शुरू कर सके। इसी दौरान मानसून भी है। प्रारंभ में 10 जून से इसे आरंभ करने पर विचार किया गया है, पर मानसून को देखते हुए उचित तिथि तय करने को लेकर सरकार मंथन कर रही है। डीजीपी अजय कुमार ने कानून व्यवस्था को लेकर बैठक की। झारखंड के डीजीपी अजय कुमार सिंह ने राजधानी रांची की कानून व्यवस्था को बेहतर बनाने के संबंध में सोमवार तीन जून को समीक्षा बैठक की है। इस बैठक में डीजीपी अजय कुमार सिंह, दक्षिणी Chota Nagpur commissioner, SSP Ranchi, Ranchi city SP ग्रामीण एवं यातायात एसपी सहित अन्य अधिकारी शामिल हुए। डीजीपी अजय कुमार सिंह ने रांची में पिछले तीन साल में घटे संगीन अपराधों की समीक्षा की, जिसमें कि हत्या, लूट, दुष्कर्म, डकैती, अपहरण आदि अपराध शामिल हैं। उन्होंने पहले हुए अपराधों में की गई कार्रवाई के बारे में जानकारी ली। उन्होंने अपराधियों पर कड़ी कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। डीजीपी ने ड्रग्स नेटवर्क्स को पर्दाफाश करने और शैक्षणिक संस्थाओं के बाहर ड्रग्स बेचने वालों के ऊपर सख्ती करने का निर्देश दिया है। उन्होंने हाल में चुटिया के एक्सट्रीम बार में मर्डर के मामले में नाराजगी जताई और रांची के सभी बार की जांच करने का निर्देश दिया है।
पलामू के पांकी में प्यास बुझाने कुएँ में उतरे 32 बंदरों की मौत। Jharkhand का पलामू जिला भीषण गर्मी की चपेट में है। यहाँ का तापमान 44 से 45 डिग्री सेल्सियस के आसपास है। इसी बीच पांकी प्रखंड के सोरठ गाँव में अपनी प्यास बुझाने एक कुएँ में उतरे बत्तीस बंदरों की मौत हो गई है। बता दें, मेदिनीनगर प्रमंडल वन पदाधिकारी कुमार आशीष ने कहा है कि इलाके में पानी के स्रोत लगभग सूख चुके हैं। जंगली जानवर अपनी प्यास बुझाने के लिए गांवों का रुख कर रहे हैं। इसी क्रम में जंगल से सटे इस कुएँ में बंदर पानी पीने के लिए उतर गए, इससे उनकी मौत हो गई। पलामू जिले में भीषण गर्मी के बीच सिंचाई कुएँ से पानी पीने की कोशिश में डूबने से बत्तीस बंदरों की मौत हुई है। वन अधिकारी ने सोमवार को यह जानकारी दी है। गुमला में सड़क हादसा, तीन की मौत, एक बच्ची घायल। Jharkhand के गुमला जिले के सदर थाना क्षेत्र में सड़क हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई है, जबकि एक बच्ची घायल हो गई है। बताया जा रहा है कि खोरा गाँव के समीप कार व मंत्री बस में सीधी भिड़ंत हो गई है, इससे यह हादसा हो गया। स्थानीय लोगों की मदद से हादसे के बाद घायलों को अस्पताल लाया गया, जहाँ डॉक्टरों ने तीन लोगों को मृत घोषित कर दिया, जबकि एक बच्ची घायल हो गई है। मृतकों में फादर, सिस्टर समेत अन्य शामिल हैं। गुमला जिले के सदर थाना क्षेत्र के खोरा गाँव के समीप हुए सड़क हादसे में एक्सयूवी व मंत्री बस की सीधी भिड़ंत में तीन लोगों की मौत हुई है। आईएएस मनीष रंजन से ईडी की पूछताछ जारी। Jharkhand में हुए तीन हजार करोड़ से अधिक के टेंडर कमीशन घोटाले में ग्रामीण विकास विभाग के पूर्व सचिव मनीष रंजन से ईडी पूछताछ कर रही है। बीते मंगलवार को भी ईडी ने ग्रामीण विकास विभाग के पूर्व सचिव मनीष रंजन और मंत्री आलमगीर आलम को आमने सामने बैठाकर पूछताछ की थी। ईडी ने मनीष रंजन से सुबह ग्यारह बजे से देर शाम तक पूछताछ की थी। मंगलवार को आईएएस अधिकारी मनीष रंजन दूसरे समन पर ईडी के सामने पूछताछ के लिए उपस्थित हुए थे। उन्हें फिर अगले दिन पूछताछ के लिए बुलाया गया था। ईडी ने आलमगीर आलम और मनीष रंजन दोनों को आमने सामने बैठाकर दोनों के बीच मोबाइल पर हुए बातचीत और व्हाट्सएप चैट आदि के प्रमाण दिखाए और उनका सत्यापन भी कराया। ईडी ने दोनों से टेंडर कमीशन के बंटवारे और कमीशन की राशि के बंटवारे से संबंधित चैट पर पूछताछ की थी। हॉट सीट राजमहल में त्रिकोणीय मुकाबला। Jharkhand मुक्ति मोर्चा का गढ़ माने जाने वाला राजमहल लोकसभा सीट राज्य के प्रमुख निर्वाचन क्षेत्रों में से एक है। साल 2014 और 2019 के चुनाव में झामुमो ने यहां से जीत दर्ज की थी। इस बार राजमहल सीट से 14 प्रत्याशी चुनावी मैदान में उतरे हैं। हालाँकि झामुमो के विजय कुमार हांसदा और भाजपा के ताला मरांडी के बीच कड़ा मुकाबला माना जा रहा है। इनके अलावा झामुमो के बागी विधायक लोबिन हेम्ब्रम भी इस सीट से निर्दलीय चुनाव लड़े हैं। अब देखने वाली बात यह है कि जीत का ताज किसके सिर पर सजता है। बता दें, राजमहल संसदीय क्षेत्र को साहेबगंज और पाकुड़ जिले के कुछ इलाकों को मिलाकर गठित किया गया है। इस लोकसभा क्षेत्र में छह विधानसभा क्षेत्रों को शामिल किया गया है, जिसमें राजमहल, बोरियो, पाकुड़, लिट्टीपाड़ा, महेशपुर और बरहेट शामिल है।
पीएम सूर्य घर फ्री बिजली स्कीम 300 यूनिट खपत पर फ्री सोलर प्लांट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ड्रीम प्रोजेक्ट पीएम सूर्य घर फ्री बिजली स्कीम 4 जून के बाद पूरे देश में लागू होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कैबिनेट ने इसको लेकर निर्णय लिया था, मगर चुनाव घोषित हो जाने के कारण स्टेट को इसका लक्ष्य अभी तक नहीं किया गया। केंद्र में नई सरकार गठन के बाद इस स्कीम पर काम तेजी से शुरू होने की उम्मीद है। अगले पंद्रह दिनों में Jharkhand जेबीवीएनएल को भी टारगेट दिया जाएगा। प्रथम चरण में सरकार 300 यूनिट तक बिजली कंज्यूम करने वाले कंज्यूमरों को फ्री में सोलर प्लांट लगाएगी, जिसमें कम आय और पीएम आवास कंज्यूमर शामिल होंगे। बता दें, कमर्शियल कंज्यूमरों को इसका लाभ नहीं मिलेगा, केवल घरेलू को ही मिलेगा, जिसमें अपार्टमेंट तक शामिल है, बशर्ते अपार्टमेंट का इस्तेमाल कमर्शियल तौर पर नहीं हो। Jharkhand में वोटों की गिनती के दौरान कैसा रहेगा मौसम? Jharkhand की चौदह लोकसभा सीटों पर चार जून को वोटों की गिनती होनी है। सुबह आठ बजे से काउंटिंग शुरू हो जाएगी। इस दौरान मौसम को लेकर जारी पूर्वानुमान के अनुसार Jharkhand में फिलहाल गर्मी से राहत की उम्मीद नहीं है। अगले तीन से चार दिनों तक गर्मी बढ़ेगी। वहीं सात जून तक पूरे राज्य में हीट वेव का असर रहेगा। संताल के लोगों को कुछ राहत मिल सकती है। वहीं आठ जून से कुछ राहत मिलने की उम्मीद है। बता दें, चार जून को गढ़वा, पलामू और चतरा में हीट वेव की स्थिति बन सकती है। मौसम विज्ञान केंद्र का पूर्वानुमान है कि चार से सात जून तक राजधानी रांची का अधिकतम तापमान भी 40 से 42 डिग्री सेल्सियस तक हो सकता है। Jharkhand में पहले होगी एक पॉइंट सात पाँच लाख पोस्टल बैलेट की गिनती। चुनाव आयोग ने ईवीएम पर पड़े वोटों से पहले पोस्टल बैलेट की गिनती पूरी करने का निर्देश दिया है। राज्य के सभी मतगणना स्थानों पर पोस्टल बैलेट की गिनती सबसे पहले की जाएगी। ईवीएम के नतीजों के पूर्व ही पोस्टल बैलेट की गिनती पर उसके परिणाम घोषित किए जाएँगे। बता दें, इस बार Jharkhand के सभी चौदह लोकसभा क्षेत्रों में पड़े पोस्टल बैलेट की संख्या एक लाख पचहत्तर हजार से अधिक है। इसमें सर्विस वोटर के अलावा बुजुर्गों व दिव्यांगों द्वारा डाले गए पोस्टल बैलेट शामिल हैं। वर्ष 2019 तक पोस्टल बैलेट की गिनती मतगणना खत्म होने के बाद की जाती थी, लेकिन राजनीतिक दलों ने इस व्यवस्था का विरोध करते हुए चुनाव आयोग के पास शिकायत दर्ज कराई थी। बिल्कुल अलग होंगे एग्जिट पोल और एग्जैक्ट पोल के नतीजे। कांग्रेस प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने संवाददाता सम्मेलन कर कहा है कि एग्जिट पोल एग्जैक्ट पोल से बिल्कुल अलग है। बेसिर पैर और विभिन्न तरीकों से दिखाए गए तरह तरह के एग्जिट पोल बिल्कुल गलत हैं। कई संस्थाओं द्वारा एनडीए को बढ़त बताने वाले एग्जिट पोल ही दिखाए जा रहे हैं। बाद में मैनेज करने के लिए कई अन्य एग्जिट पोल भी आए हैं, जिनमें किसी को उत्तरी, किसी को दक्षिणी, पूर्वी या पश्चिमी राज्यों में ज़्यादा दिखाया गया है। श्री ठाकुर ने कहा है कि देश के चुनाव में लोग मुद्दों पर वोट देते हैं। भाजपा नेताओं या केंद्र सरकार ने कभी मुद्दों पर बात नहीं की। वह पिछले दस वर्षों से जनता को किए गए वादों पर खरे नहीं उतर रहे थे। दो करोड़ रोजगार देने, हर व्यक्ति को पंद्रह लाख रुपए देने और महिलाओं को सम्मान देने जैसी बातों पर भाजपा की केंद्र सरकार खरी नहीं उतरी है।
महिला की हत्या कर डकैती करने वाले गैंग का पर्दाफाश। रामगढ़ के विद्यानगर में दिन दहाड़े महिला की हत्या कर डकैती मामले में पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। चार दिन पूर्व रामगढ़ के विद्यानगर में सेवानिवृत्त रेलकर्मी के घर में डकैती की घटना हुई थी। मामले में एसपी ने अपने कार्यालय कक्ष में प्रेस वार्ता में बताया है कि आर्थिक तंगी के कारण एक सगी बहन ने अपने ही बहन के घर को निशाना बनाया और अपने बहन की सास की हत्या कर दी। इस घटना ने रिश्ते को तोड़कर तार तार कर दिया है। ज्ञात हो कि चार दिन पूर्व सुबह करीब नौ बजे रामगढ़ विद्यानगर में सेवानिवृत्त रेलकर्मी असफी प्रसाद के घर में अपराध कर्मी घुसकर उनकी पत्नी सुशीला प्रसाद की हत्या कर नकदी एवं आभूषण लूटकर साक्ष्य को छुपाने के उद्देश्य से घर में अगजनी कर सनसनीखेज घटना को अंजाम दिया था। भाजपा की जीत पर दिन में भगवा होली व भगवा नाइट की तैयारी। केंद्र में मोदी सरकार की बहुमत से वापसी एग्जिट पोल से गदगद भाजपा समर्थक चार जून को जश्न मनाने को तैयार हैं। सनातन उत्सव समिति ने मंगलवार को मतगणना व चुनाव परिणाम आने के बाद साक्षी श्री राम पथ स्थित हनुमान मंदिर के समक्ष भगवा होली और आतिशबाजी करने की घोषणा की है। साथ ही शाम के बाद भगवा नाइट का आयोजन किया गया है। इस दौरान मतगणना के लाइव प्रसारण के लिए समिति ने बड़े एलईडी स्क्रीन की व्यवस्था की है। समिति की ओर से बताया गया है कि रुझान ज्यों-ज्यों भाजपा की सीट में तब्दील होंगे, ढोल नगाड़े के साथ कार्यकर्ता साक्षी में आमजनों के बीच लड्डू वितरण करेंगे। श्रावणी मेला 22 जुलाई से राज्य सरकार ने शुरू की तैयारी। राज्य सरकार ने श्रावणी मेला 2024 की तैयारी शुरू कर दी है। मेला 22 जुलाई से शुरू हो रहा है। सरकार इस बार श्रद्धालुओं को कई तरह की सुविधाएं देने जा रही है। मेले में एसी अस्पताल से लेकर एंबुलेंस तक की सुविधा रहेगी। बता दें, सरकार की ओर से इस बार 3.02 करोड़ का बजट तैयार किया गया है। स्थानीय जिला प्रशासन एवं सिविल सर्जन ने इससे जुड़ा प्रस्ताव बनाकर स्वास्थ्य विभाग को भेज दिया है। स्वास्थ्य विभाग भेजे गए प्रस्ताव में कहा है कि 30 एंबुलेंस के स्थान पर 40 एंबुलेंस की तैनाती की जाएगी। सभी एंबुलेंस एयर कंडीशन युक्त होगी। इस बार चार से पाँच अस्थायी हॉस्पिटल बनाए जाएंगे, जहां पर तीन शिफ्ट में डॉक्टर और स्वास्थ्य कर्मचारी तैनात रहेंगे। वहीं 150 की संख्या में डॉक्टर और 400 से 500 में एएनएम सहित अन्य स्वास्थ्य कर्मी मौजूद रहेंगे। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में लगाए जाएंगे पाँच लाख फलदार पौधे। Jharkhand के सरकारी स्कूल हरे भरे नजर आएंगे, इसके लिए Jharkhand शिक्षा परियोजना ने अभियान शुरू किया है। इस अभियान के तहत सरकारी स्कूलों में पाँच लाख फलदार पौधे लगाए जाएंगे, जिसके लिए प्राइमरी, मिडिल और हाई स्कूलों को राशि भी उपलब्ध करा दी गई है। बता दें, हर प्राइमरी स्कूल में लगाए जाएंगे कम से कम दस पौधे और प्रत्येक मिडिल स्कूल में लगाए जाएंगे कम से कम बीस फलदार पौधे। वहीं हर हाई स्कूल में कम से कम तीस फलदार पौधे लगाए जाएंगे। उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले टॉप एक हज़ार विद्यालयों को प्रोत्साहित भी किया जाएगा। धन्यवाद।